कैसरगंज में brijbhushan sharan singh के बेटे करण सिंह, जिसको BJP ने टिकट दी है, उनकी गाड़ियों के काफिले से दो लोग मारे जाते हैं। रिपब्लिक बाबा से सवाल पूछता है, बाबा जवाब देते हैं कि दोषी को नहीं बख्शेंगे आप। मैं पूछता हूं और पूछता है भारत आनंद जी, Arvind Kejriwal से क्यों नहीं पूछने देते? क्यों सौरभ भारद्वाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से सवाल नहीं लेने देते कि भाई आपने कहा था सबसे अच्छा हेल्थ सिस्टम दोगे, नवजात बच्चे मर जाते हैं और आप चुप रहते हो और जाते हो पंजाब, पंजाब में उस Balkar Singh के साथ जिसकी वो अश्लील वीडियो है। आनंद जी, यह है सबसे अलग राजनीति, यह है सबसे अलग पार्टी। Anant Vijay जी,
ऐश्वर्या जी, पता नहीं आप अभी तक सबसे अलग राजनीति और सबसे अलग पार्टी क्यों मान रहे हैं।
नहीं, ये अपने आप को अभी भी कहते हैं।
वो party one of the parties of India, political parties of India. नहीं, उनके कहने से क्या होता है, एक जमाना था जब केजरीवाल जी आरोपों की फेहरिस्त लेके बैठते थे और लोगों से कहते थे कि इनको हटा देना चाहिए, इस्तीफा दे देना चाहिए, और अब वो न्यायालय की, की, की न्यायालय के निर्णय की प्रतीक्षा करने की अपेक्षा रखते हैं।
विनीत जी आ रहा हूं उसके बाद, मैम को भी लाइए।
ये ठीक बात भी है। अब जनता को ये तय करना है कि वो वाले केजरीवाल जी ठीक थे या ये वाले केजरीवाल जी ठीक थे, लेकिन मुझे लगता है कि केजरीवाल जी जिस प्रकार की राजनीति करते हैं और जिस प्रकार से मुखर होकर हर बिंदु पर अपनी राय रखते हैं, उन्हें हर बिंदु पर जितने आरोप लग रहे हैं उनको उनके बारे में बोलना चाहिए।
सर
जिस प्रकार से वो हर घोटाले पर हर दिन अपनी राय रखते हैं, उसी प्रकार से स्वाति मालीवाल जी के उस पर भी उनको अपनी राय रखनी चाहिए। विभव का पक्ष अगर वो रखना चाहें, विभव का पक्ष रखना चाहिए। जैसे उन्होंने इंटरव्यूज में कहा कि दो पक्ष उनके सामने आए हैं, तो उनकी, उनके ही पार्टी के सांसद ने, उनके ही पार्टी के सांसद ने ये स्वीकार भी किया।
आनंद जी, मैं कहता हूं जनता का पक्ष रखना चाहिए, जनता वोट देती है। ये हाथ जोड़ के आनंद जी, आनंद जी आप और हम कवर करते हैं, ये सारे नेता जनता के बीच में जाते हैं। मैं तो BJP वालों से भी पूछ रहा हूं, बाबा से पूछा हमने, बाबा ने बोला दोषी को छोड़ूंगा नहीं, लेकिन राजकोट का जिगर दोषी वरिष्ठ पॉलिटिकल एनालिस्ट से गुजरात से जुड़े हुए हैं।
जी जी बिल्कुल।
मैंने कहा भाई नरेंद्र मोदी का मॉडल स्टेट था, नरेंद्र मोदी ने पंद्रह साल वहां मुख्यमंत्री रहे, ऐसा सिचुएशन नहीं थी। अभी कोई भी पुलिस वाला उठ के खड़ा कह रहा है भैया हमें नहीं पता वहां पे गेमिंग जोन चल रहा है या नहीं। क्या हवा में चल रहा था गेमिंग जोन? क्या हवा में चल रहा था? दिल्ली में यहां पे पंद्रह सौ से ज्यादा illegal clinics without any certification Ravi ji चल रहे हैं, रवि जी चल रहे हैं अभी भी।
भाई दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा, कह दिया ना मैंने आपसे, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा।
तो कहां है Arvind Kejriwal, क्यों नहीं बोल रहे हैं? वो तो बाबा बोल रहे हैं।
अरे बाबा गए, बाबा के बात का क्या मतलब है? बाबा ने क्या किया टेनी का?
बाबा ने क्या किया हाथरस का? बाबा ने क्या किया उन्नाव का? बाबा ने क्या किया चिन्मयानंद का? बाबा ने क्या किया प्रजापति का? आप बता दो मुझे। ये बाबा की बकवास सुनने नहीं बैठा मैं यहाँ पे। बाबा बाबा तो बाबा ही है, वो प्रवचन करते
ये जितने आदमी के
तो केजरीवाल के विधायक की वीडियो देखने भी बैठे नहीं है आप सर।
रहते, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। ये बयान तो कोई भी दे देगा, वो तो मैं भी दे दूँगा।
सर केजरीवाल के उस महानायक की वीडियो भी नहीं देखने
दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा।
रवि जी को
बैठे हैं आप। आप एग्जैक्टली जानते हैं क्या हो रहा है।
अरे बाबा से बोलिए
आपने बोला
सबके खिलाफ कार्रवाई
कैसे पानी दे दे,
शराब घोटाला नहीं अनंत जी, ये
हो चुकी है।
तड़प रही है यूपी की जनता, वो ज्यादा जरूरी है अभी।
ये एक अमेजिंग सिचुएशन हो रही है। विनीत गोयनका जी, विनीत गोयनका जी, मैम मैं आ रहा हूं। पुणे इसमें रह गया, पुणे, पुणे के विजुअल्स चलाओ, पुणे के। आप महाराष्ट्र को समझते हैं, पुणे के विजुअल्स चलाओ। पुणे के पोर्शे गाड़ी, वो करोड़ों रुपए की गाड़ी, ठीक है भाई पैसा है खरीदे गाड़ी, आपके पास हो मेरे पास सबके पास है, जिसके पास है वो खरीदे गाड़ी, मेरे को उससे इशू नहीं है। उसको लड़के को जिस तरह से बचाने के लिए विनीत गोयनका BJP के भी बड़े बड़े, अब तो क्योंकि BJP सिर्फ BJP नहीं है महाराष्ट्र में, इधर वाले भी उधर वाले भी सब आपके है ना भैया। एकनाथ शिंदे फैक्शन भी आपका है, अजीत पवार, अजीत पवार पुणे सीपी से कनेक्शन में है। मैं किससे बात कर रहा हूं? विनीत गोयनका से। और मैम को रखिए, सिर्फ स्टूडियो रखिए एंड पुणे के विजुअल्स रखिए। अर्नब ने पुणे के कमिश्नर को एक बार नहीं दो दो बार कन्फ्रंट किया। आज उनका गला खराब हो गया कमिश्नर साहब का कि अर्नब मेरा गला खराब है, मैं बात नहीं कर पा रहा हूं। Ajit Pawar was in direct touch. Tingde साहब आपके विधायक, किसी का बच्चा, कौन के नेता का बच्चा, क्या हो रहा है? और आप इलेक्शन के लिए वोट मांग रहे हैं। आप, आप, आप हमेशा BJP की बात करते हैं विनीत, पर आप महाराष्ट्र में रहे, ऐसी हालत थी, ऐसी हालत थी, बताइए मुझे।
ऐश्वर्या आपको राम राम, मेरे सभी को पैनलिस्टों को राम राम, दर्शक जो है उनको राम राम। बात दिल्ली की हो, राजकोट की हो, पुणे की हो, या फिर बात उन फादर मुवक्कल की हो जिन्होंने चर्च के अंदर नन्स के साथ में रेप किया, या फिर वो बात संदेश खाली की हो कि जहाँ पे बहनों को कार्यालय में बुलाकर, टीएमसी के कार्यालय में बुलाकर उनके साथ में दुर्व्यवहार किया गया, ये सब बातों को आप जब टीवी पे लाते हैं तो आपकी हिम्मत के मुझे दाद देने के।
नहीं नहीं, अभी इलेक्शन चल रहा है। I also wanted to do number crunching.
दूसरी बात,
Arnab ने मुझे बोला, अर्नब ने मुझे बोला कि तुम नंबर क्रंचिंग करते रहोगे, ये देखो ये नेता चाहे इधर वाले हो चाहे उधर वाले हो।
इसीलिए
अर्नब ने बोला मुझे बुला के तुम ये नंबर क्रंचिंग करते रहोगे, ये पीपल स्टोरी है, ये जनता की स्टोरी है।
नहीं, बिल्कुल।
ये नेता क्या बोल के जनता के बीच में जाते हैं और उस जनता की जरा हालत देख लो, कैसरगंज से लेके पंजाब तक और पुणे से लेके राजकोट तक ऐश्वर्या। और तब मैंने कहा नहीं अर्नब you are right.
तो ये जो नेता है, फिर भी जो हाल हमने दिल्ली में देखा कि दंगे के समय पे जिस तरह से आम आदमी पार्टी के विधायक हो, उसके मंत्री हो, आप मैं पुणे में नहीं बचा रहा, मैंने जैसे कहा कि जो हुआ है
नहीं नहीं, अभी आप ना पुणे में बचाइए मत, आप मुझे बताइए पुणे में क्या हो रहा है। वो आदमी हाई फ्लाइंग है, वो आदमी हाई फ्लाइंग है, उनके बड़े बड़े कनेक्शन है।
पुणे,
एक सिटिंग डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर को क्यों डायरेक्ट इंटरवेंशन हो रहा है? एक सिटिंग, जी हां, महाराष्ट्र के सिटिंग डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर का पुणे के पुलिस कमिश्नर के साथ डायरेक्ट इंटरवेंशन हो रहा है इस पॉर्श के ड्राइवर को बचाने के।
क्योंकि वो एक बड़े बाप की बेटा है और जिसको मारा वो गरीब बाप का, इसलिए कोई वैल्यू नहीं है। वो बच्चे जो दिल्ली में मरे वो बेचारे किसी बड़े हाई फ्लाइंग घर के नहीं थे, इसलिए झुलस के मर गए तो कोई बात नहीं। राजकोट में जो बच्चे थे वो किसी मंत्री या किसी बड़े बिजनेसमैन के बच्चे नहीं थे मैम, इसलिए वो गेम खेलते खेलते मर गए, कोई दिक्कत नहीं है। Vineet ji, stand for the people. Vineet ji, आप तो जनता के बीच में रहते हैं sir, please complete.
Let me complete let me let me complete my sentence
आ
भैया,
let me complete sentence.
रहा हूं प्रियंका जी, उसके बाद आपके बाद
बिजनेसमैन को तो शायद पनिशमेंट मिल भी जाए, लेकिन जो ये राजनीतिक लोग हैं ना, लखीमपुर खीरी से लेकर के गोंडा तक, उस पर कौन जवाब देगा ये भी बताइएगा।
सबको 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 सब कमिंग मैम, बोलिए बोलिए विनीत जी, सबको ले आइए।
क्योंकि ये ऐश्वर्या जी बड़ा गंभीर विषय है, जिसने ब्लड सैंपल चेंज किए, जिसने रिपोर्ट चेंज किए या जिसने एफआईआर लिखने में दिक्कत की, गलत एफआईआर लिखी, और जिन नेताओं ने फोन किया, ये पब्लिक होना चाहिए, वो पार्टी ए से हो पार्टी बी से हो, जनता को पता होना चाहिए। और दूसरा, देश में कायदा है, उस कायदे का अमल उनके ऊपर भी होना चाहिए। अगर किसी नेता ने फोन किया है तो उसका नाम भी आपने लेना चाहिए और मैंने भी उसकी भर्त्सना करनी चाहिए और उसमें कोई दुखाई नहीं होनी चाहिए।
नेता का नाम सामने आ जाएगा, उसके बेटे को टिकट मिल जाएगा, क्या फर्क पड़ता है sir?
मैडम एक मिनट मैडम, मैं बीच में नहीं बोल, Aishwarya I will have to
Okay
आप Allegation
tell her to.
okay okay, एक एक
लगा लीजिए, आप कुछ भी कर लीजिए, महिलाएं धरने पर बैठ जाएंगी, वो हंगामा करेंगे, पब्लिक हंगामा करेगी, लेकिन फिर क्या होगा? आप उसके पिताजी को टिकट ना दे करके बेटे को टिकट दे देंगे।
okay Priyanka ji, that's right point है उनके पास, इसलिए वो बोल रही हैं आज विनीत जी। आज मैं वो आपका एग्रेशन नहीं देख रहा हूं,
नहीं मैं नहीं, मेरा एग्रेशन इसलिए क्योंकि विषय ऐसा गंभीर है,
नहीं पर, पर लोगों के लिए आपको खड़ा होना चाहिए।
नहीं विषय ऐसा गंभीर है कि मैं उनके लिए खड़ा होना चाहता हूँ, इसीलिए मैं बहन जी को कहूंगा कि एक बार के लिए बोलने दे।
Give him 50 seconds ma'am, thank you. बोलिए।
तो जैसे मैंने कहा कि फिर वो नेता हो, पुलिस ऑफिसर हो, there are two things in the act, act of commission and act of omission. जो काम करता है, जो जिसके कारण ये कृत्य हुआ है, उसको तो सजा मिलनी चाहिए, लेकिन जिसने काम न करने के कारण ये जो घटना घटी उसके ऊपर भी जो है होना चाहिए। ये एक उदाहरण बनना चाहिए। और मैं खास करके पूना और राजकोट के लिए कर रहा हूं, क्योंकि दिल्ली से हमको कोई उम्मीद नहीं है, पंजाब से कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन अगर राजकोट में और पूना में घटना हुई है तो उसके ऊपर होना चाहिए। अगर किसी मंत्री ने फोन किया तो उसका नाम जाहिर होना चाहिए, उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।